Chopra education YouTube channel पर मैं Harsahay चोपड़ा आपका हार्दिक स्वागत करता हूँ। मेरे प्यारे बच्चों, NEET 24 का Exam होने के बाद एक्सपेक्टेड Cutoff मैं प्रेडिक्ट कर चुका हूँ और इसके साथ साथ एक्सपेक्टेड रैंक भी प्रेडिक्ट कर चुका हूँ कि कितने Marks पर कितनी रैंक हो सकती है NEET 24 के लिए। अभी आज इस वीडियो में हम BDS और BSc Nursing की एक्सपेक्टेड Cutoff के बारे में बात करेंगे कि क्या stray vacancy round में Cutoff जा सकती है और क्या लास्ट राउंड में Cutoff जा सकती है। मैं आपको एक बार एक बात ये बता देता हूँ कि इस साल BDS की Cutoff High रहेगी जो प्रीवियस ईयर की बजाय। क्यों कारण से हाई रहेगी वो भी मैं आपको इसमें रीजन बताऊँगा। और ये जो Cutoff मैंने निकाली है, ये Cutoff हमेशा एक फैक्टर डिपेंड करता है BDS और BSc Nursing की Cutoff का। सबसे ज्यादा फैक्टर वही इफेक्ट करता है student admitted in MBBS and other courses. ये सबसे ज्यादा बड़ा फैक्टर इसमें काम करता है, इससे Cutoff पर काफी फर्क पड़ता है। दूसरे जो फैक्टर्स हैं वो तो mbbs में भी काम करते हैं, अदर कोर्सेज में भी काम करते हैं, level of question paper, number of candidate appear in exam, number of seats. इसके साथ साथ जो BDS और BSc Nursing में बड़ा फैक्टर होता है वो student admitted in MBBS and other courses, मतलब mbbs में और अदर कोर्सेज में स्टूडेंट ने कितनी रैंक तक admission ले लिया, कितने Marks तक उनका admission हो गया, ये सबसे ज्यादा काम करता है इसमें। तो आइए एक बार देख लेते हैं BDS की और BSc Nursing की क्या Cutoff रह सकती है। Cutoff रहने से पहले मैं आपको बता दूँ, अगर आप Counselling के बारे में जानकारी लेना चाहते हैं तो इसके ऊपर हमारी बुक अवेलेबल है। MCC की जो Counselling होती है उस पर बुक अवेलेबल है। ऑल स्टेट की जो Counselling होती है जिसमें स्टेट अथॉरिटी Counselling करवाती है उसकी बुक अवेलेबल है और ayush और वेटनरी की बुक भी अवेलेबल है। जो ऑल इंडिया की बुक है उसमें ऑल इंडिया की AIIMS, JIPMER, ESIC, IP internal, DU internal, BHU, AMU, deemed, AFMC, central pool quota, इनके बारे में अच्छी तरह से समझा रखा है। इसमें Category wise, college wise, round wise cut off दी गई है, बॉन्ड की डिटेल दी गई है, चॉइस लिस्ट दी गई कि आप कैसे चॉइस करेंगे 2024 के लिए। और भी बहुत सारी काफी इंफॉर्मेशन डाली है इसमें मैंने काफी मेहनत करके। इस प्रकार से चॉइस लिस्ट मिलेगी आपको, इस प्रकार से Cutoff मिलेगी इसमें, इस प्रकार से समझाया हुआ होगा Counselling की प्रोसेस को। ऐसे ही स्टेट में हर एक स्टेट के बारे में सेम चीजें मिलेंगी आपको। बॉन्ड की Cutoff 4 साल की मिलेगी, college wise cut off, registration process क्या है, हर स्टेट में डॉक्यूमेंट्स क्या रिक्वायरमेंट है, इस प्रकार से fees क्या है उनकी, और ये स्टेट वाइज जो मैंने बताया है इस प्रकार से आपको इसमें सारी फैसिलिटी मिल जाएगी किस प्रकार से आपने स्टेट में कॉलेज को प्रिफेर देना है, चॉइस फिल करनी है, क्या डॉक्यूमेंट्स की रिक्वायरमेंट है। इसी प्रकार से ayush और वेटनरी की Counselling में भी ऐसी ही फैसिलिटी अवेलेबल है। एक ही बुक में दोनों है, ayush का भी है और वेटनरी का भी है। उसमें Cutoff वगैरह सब कुछ उसमें मैंने समझा रखा है प्रोसेस के बारे में।
डाउनलोड करने के लिए आप हमारे चैनल पर जो ये वीडियो देख रहे हैं इसके आप डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जाएंगे तो यहाँ मोर का ऑप्शन मिलेगा। मोर के ऑप्शन पर आप क्लिक करेंगे तो इस प्रकार का ऑप्शन मिलेगा। यहाँ बुक के लिंक दिए गए हैं, उस पर आप क्लिक करेंगे। कुछ प्राइस मैंने रखा है, वो पे करने के बाद आपके पास ये डाउनलोड हो जाएगी और फिर मैं आपसे संपर्क कर लूंगा। आप हमारी पेड सर्विस भी ले सकते हैं और हमारी वेबसाइट chopra education dot in पर भी विजिट करके इसको डाउनलोड कर सकते हैं। अब बात करेंगे हम Cutoff के बारे में। वेबसाइट पर इस प्रकार का लिंक दिया गया है बुक का, वहां से डाउनलोड कर सकते हैं। अब बात करते हैं Cutoff के बारे में। तो BDS की जो एक्सपेक्टेड Cutoff है वो इस साल ज्यादा इसलिए जाएगी क्योंकि 520 मार्क्स तक admission होंगे mbbs के, ऐसा मेरा प्रेडिक्शन है। फाइव सॉरी सिक्स ट्वेंटी तक, 620 तक यूआर Category में admission होंगे mbbs में। उसके बाद, उसके बाद में BDS और BSc Nursing के 6 राउंड होते हैं। mbbs के 4 ही राउंड होते हैं। mbbs के जो राउंड्स होते हैं, राउंड 1, राउंड 2, राउंड 3 और इसके बाद स्ट्रे राउंड, ये mbbs के 4 राउंड होते हैं। ये 4 राउंड mbbs के भी होते हैं, BDS के भी होते हैं, BSc Nursing के भी होते हैं, साथ-साथ होते हैं। लेकिन जो पांचवां राउंड होता है mop up 1, वो ओनली BDS और BSc Nursing का होता है, MCC का। और फिर जो छठवां राउंड होता है mop up 2, वो भी BDS और BSc Nursing का होता है। तो जब ये 6 राउंड होते हैं तो इसमें BDS की हम expected cut off stray round की जो mbbs के साथ होता है उसकी एक बार मैं आपको बता दूं यहां, वो यूआर Category में 580 Cutoff रह सकती है। यूआर Category में 580। कभी 2019 में mbbs की 582 Cutoff थी लास्ट राउंड की। आज 5 साल में वो कंडीशन आ गई है जो mbbs की Cutoff रहती थी वो आज BDS की Cutoff रहने लग गई है। ईडब्ल्यूएस Category की बात करें तो 565 Cutoff रह सकती है। ओबीसी और यूआर में BDS BSc Nursing में डिफरेंस रहता है, mbbs में तो कोई डिफरेंस नहीं रहता, मार्क्स में सिर्फ रैंक में डिफरेंस रहता है, लेकिन BDS में और BSc Nursing में डिफरेंस रहता है, इसलिए 568 ओबीसी Category की Cutoff जाने की पॉसिबिलिटी है स्ट्रे राउंड में जो mbbs के साथ में कंडक्ट होगा। एससी Category की बात करें तो 448 Cutoff जा सकती है एससी Category की, और एसटी Category की 397 Cutoff जा सकती है, जो High Cutoff रहेगी अभी तक के लिए। mop up 2 की बात करें तो 558 Cutoff रह सकती है लास्ट राउंड में, और ईडब्ल्यूएस 542, ओबीसी 545, 422 रहेगी एससी की रह सकती है, एसटी की 368 Cutoff रह सकती है। ये all india quota की Cutoff है BDS की, एक्सपेक्टेड Cutoff है ये लेकिन इतना बोलूँगा कि जब mbbs की Cutoff 620 जाएगी या इससे ऊपर जाएगी तो BDS की Cutoff भी इस Cutoff से ऊपर ही जाएगी। डाउन जाने की पॉसिबिलिटी मेरे को नजर नहीं आ रही है कहीं भी। BSc Nursing की बात करें, BSc Nursing के भी छह राउंड होते हैं। mop up टू जो लास्ट राउंड होता है you are 485 जा सकता है, E W S four double six जा सकता है, O B C four seventy three जा सकता है, एस सी थ्री नाइन्टी जा सकता है और S T three twenty cut off जा सकती है NEET 24 के लिए, जो High Cutoff रहेगी इस बार के लिए। मैं बार-बार आपको इसलिए बोल रहा हूं कि ये बिल्कुल सच्चाई है, इससे आपको डरना नहीं है, सच्चाई से सामना करना है। और जो स्टूडेंट सच्चाई से सामना करता है वो कभी मार नहीं खाता है, वो कभी भी अपने जीवन में निराश नहीं होता है, असफल नहीं होता है। तो ये जानकारी थी, मैंने Cutoff आपको बता दी है। mbbs की Cutoff पहले ऑलरेडी मैं प्रेडिक्ट कर चुका हूं Category wise, और रैंक भी प्रेडिक्ट कर चुका हूं, वो रैंक भी आप देख सकते हैं चैनल पर, कौन से Marks पर कितनी रैंक जा सकती है, ये मैंने प्रेडिक्शन कर दिया है। मैंने कम ही रैंक किया है, हालांकि उससे ज्यादा रैंक भी जा सकती है, क्योंकि सिचुएशन इस साल ऐसी ही आ रही है कि Cutoff और रैंक काफी ज्यादा आने की पॉसिबिलिटी है। फिर मैं आपको लास्ट में बता रहा हूं, जिन बच्चों के Marks कम आ रहे हैं, ये मेरा वीडियो देख के निराश हो रहे हैं, निराश होने की आवश्यकता नहीं है। एक बार Result आ जाने दें, Result के बाद में जो भी सिचुएशन बनती है उसके अकॉर्डिंग आप फैसला ले सकते हैं आपको क्या करना है। एनटीए का फोर्टीन्थ जून को Result आ जाएगा, उसके बाद आप डिसीजन लें, उससे पहले आप बिल्कुल डिसीजन नहीं लें। कभी-कभी ऐसा होता है जो हम कॉन्फिडेंस के साथ में बोलते हैं वो भी गलत हो जाता है, जो कॉन्फिडेंस के साथ हम बोल रहे हैं वो भी कभी गलत हो जाता है। मैं भी गलत हो सकता हूं, ये Cutoff जो मैं आपको बार-बार 620 बता रहा हूं, इसमें मैं भी गलत हो सकता हूं। तो आप ये डिसीजन पहले मत लें, अभी एक बार Result आ जाने दें, 14 जून के बाद आप डिसीजन लें आपको क्या करना है क्या नहीं करना है, तब तक आप Result का वेट करें। बाकी अपडेट्स के साथ, बाकी और कोर्सों की Cutoff के साथ में, स्टेट की Cutoff के साथ में मैं आपके साथ फिर से मिलूंगा। तब तक के लिए जय हिंद।